आप देख रहे हैं पीछे लिखा हुआ है ए एन एम प्रशिक्षण संस्थान Raxaul पूर्वी चंपारण।
ये लगभग तीन सालों से बन के पड़ा हुआ है, लेकिन आज तक इस बिल्डिंग का जो है उद्घाटन तक नहीं हुआ है। ताला लटका हुआ है तो क्यों लटका हुआ है और इसका जिम्मेवार कौन है? शाम के टाइम में अगर आइएगा तो आप देखिएगा वहाँ पे भैंस गाय ये सब वहाँ पे बैठा रहता है।
नमस्कार, मैं संजीव सुमन, आप देखना शुरू कर चुके हैं news24bite। अभी मैं हूं Raxaul विधानसभा क्षेत्र 10 में। आपको बता दें कि Raxaul बेतिया लोकसभा के अंतर्गत आता है और ज-, और लेकिन यह जिला पूर्वी चंपारण के ही अंतर्गत में गिना जाता है। ये कुछ गोलमाल है जो आपके बाद में समझ में आएगी, उस पर मैं अलग से कभी वीडियो बनाऊंगा तो मैं आपको समझाऊंगा। फिलहाल मैं अभी Raxaul के स्वास्थ्य केंद्र की आज की स्थिति क्या है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। आप देख रहे हैं पीछे लिखा हुआ है ए एन एम प्रशिक्षण संस्थान Raxaul पूर्वी चंपारण। ये एक बहुत बड़ा बिल्डिंग है, हमारे ख्याल से इसमें करोड़ों रुपए लगे होंगे, लेकिन इन सब पे मैं बात करूंगा। लेकिन आपको बता दूं कि अभी-अभी हमारे Motihari जिला मुख्यालय के सूत्रों द्वारा एक खबर निकली है कि Raxaul ANM का जो प्रशिक्षण केंद्र बनाया गया है वो लगभग 2-3 सालों से काम नहीं कर रहा है। इसी को लेकर हम अपने जो Raxaul के हमारे संवाददाता हैं उसके पास चले और उन्हीं से जानते हैं कि आखिर क्या दिक्कत है और क्या हो रहा है। एएनएम अभी तक काम नहीं कर रहा है। आपकी जानकारी के लिए ये भी बता दें कि एएनएम जो है प्रशिक्षण संस्थान के बारे में स्वास्थ्य विभाग, भारत सरकार हो या बिहार सरकार हो, सभी यही बोलते आए हैं कि, कि यहाँ पे लड़कियों को प्रशिक्षित किया जाएगा और उन सबको जॉब दी जाएगी, लेकिन 3 साल से यहाँ पे कोई भी प्रशिक्षण कार्यक्रम भी नहीं हो रहा है। बिल्डिंग पूरी तरह बन के तैयार है, बिल्डिंग में पूरी तरह से खर्चा हो चुका है। मैं अपने कैमरामैन को बोलूँगा कि पीछे छात्रावास भी रेडी है। अभी जो आप छात्रावास देख रहे हैं वो महिला छात्रावास है और उसके भी बनावट और उस पर भी आप खर्चा देख रहे हैं, उस पर कितना खर्चा हुआ है। तो अभी हम इसी को लेकर Raxaul के दौरे पर हैं। तो मैं अपने वहाँ के जो हमारे संवाददाता हैं news24bite के वरुण जी, तो हम अभी उन्हीं के पास चलते हैं और अभी हम अपना माइक उनको थमाएंगे और उनके साथ घूमेंगे और समझेंगे कि आखिर बात क्या है। चलिए, मैं अब आप हमको बताइए कि Raxaul के जो स्वास्थ्य केंद्र का जो नया एएनएम का ऑफिस बना है, आखिर वो सुना गया है कि 3-4 साल पहले बन चुका है, कोई काम नहीं हुआ है, आखिर क्या बात है?
देखिए, बिल्डिंग बिल्डिंग बनाना तो आम बात हो गया है।
चलिए अब बताइए।
बिल्डिंग बना के सरकार के पैसे को इन्वेस्ट करके बर्बाद करना ये राजनेताओं की आम बात हो गई है। और मैं आपको जानकारी दे दूं और जो भी हमारे चैनल के माध्यम से देख रहे हैं, मैं उनको ये बता दूं कि ये लगभग तीन सालों से बन के पड़ा हुआ है, लेकिन आज तक इस बिल्डिंग का जो है उद्घाटन तक नहीं हुआ है। तो जब उद्घाटन ही नहीं हुआ है तो प्रशिक्षण कैसे चालू होगा? मतलब आपको बता दें, जोखियारी पंचायत के चिकनी गांव में स्थित है। और मैं आपको बता दूं कि ये एएनएम प्रशिक्षण केंद्र Raxaul पूर्वी चंपारण है और इतना भव्य बिल्डिंग। और आप, मैं कैमरामैन को कहूंगा कि वो आगे आए और देखे कि इसमें कैसे ताला लटका हुआ है। आखिर ये ताला लटका हुआ है तो क्यों लटका हुआ है और इसका जिम्मेवार कौन है? यहाँ के जो भी सांसद हैं डॉक्टर संजय जायसवाल और विधायक प्रमोद सिन्हा जी, वो कहाँ हैं? वो किस गहरी नींद में हैं कि उनको ये तक पता नहीं चलता है कि जब ये बिल्डिंग तैयार हो गया है तो यहाँ के बच्चियों को प्रशिक्षित करके उनको नौकरी मुहैया कराया जाए। जहाँ सरकार कहती है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, वहीं पे ये फेल साबित हो रहा है, नाकाम साबित हो रहा है एएनएम प्रशिक्षण केंद्र Raxaul. और मैं आपको बता दूं, कैमरामैन को कहूंगा एक बार कैमरा पीछे करे, महिलाओं के लिए छात्रावास बनाया गया है और वो छात्रावास बस धरातल पे ही बना हुआ है, कोई महिला उसमें नहीं रहती है। क्यों नहीं रहती है? जब प्रशिक्षण केंद्र ही चालू नहीं है तो कौन रहेगा? और उसको इसलिए बनाया गया है कि आप शाम के टाइम में अगर आइएगा तो आप देखिएगा वहाँ पे भैंस गाय ये सब वहाँ पे बैठा रहता है। और कहीं ना कहीं हमको लगता है कि सरकार इसलिए ही बनाती हो कि मतलब जानवरों को भी ठंडा चाहिए और उन लोगों को भी सुख चैन चाहिए, इसलिए कहीं बना के और इसको रखा गया है। इसीलिए इसका ट्रेनिंग प्रशिक्षण चालू नहीं हो पा रहा है एएनएम लोगों का। और ये कब चालू होगा ये भी पता नहीं है। पर्सनली मैं विधायक जी से आग्रह करूंगा और हमारे जो जिला के मतलब सीएस महोदया हैं उनसे भी आग्रह करूंगा कि जल्द से जल्द इसकी जांच हो और ये प्रशिक्षण केंद्र चालू हो, ताकि यहाँ पे जो भी महिलाएं प्रशिक्षण लेना चाहती हैं उनको प्रशिक्षण मिले और उनको नौकरी मिले। तब जाके बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ वाला सरकार का जो नीति है वो सफल होगा। नहीं तो अभी तक देखने में आ रहा है कि वो नाकाम साबित हो रहा है। और चलिए मैं अब आगे चलता हूँ और हमारे साथ संजीव जी Motihari से आए हुए हैं। मैं कहूँगा कि बाकी की जो भी शब्द हैं मैंने बता दिया और बाकी कहूँगा कि ये जो भी बाकी है वो जानकारी आप मुहैया करा दें।
हाँ, तो आप मुझे एक बात बताइए, अभी तक इसमें लगभग कितने का खर्चा बैठा होगा?
देखिए, ये बिल्डिंग देखने से ही पता चलता है कि एक करोड़ दो करोड़ की भी बात नहीं है, कईयन करोड़ रुपए इसमें खर्च हो चुके हैं।
और ये जो जो ज़मीन है यहाँ पे, जैसे मैं देख रहा हूँ, मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि सीधे वहाँ प्राथमिक स्कूल है उसको भी दिखाएं।
देखिए, ये कहीं ना कहीं नहीं नहीं नहीं, ये जो है, ये ज़मीन ये सरकारी ज़मीन है, ये स्कूल का ज़मीन नहीं है या हॉस्पिटल का ज़मीन नहीं है, सरकारी ज़मीन है, सार्वजनिक ज़मीन है, जिस पे स्कूल भी बनाया गया है और बाकी का जो ज़मीन बचा हुआ था सर गवर्नमेंट का, उस पे ये बिल्डिंग तैयार कराई गई।
क्या ये स्कूल का बिल्डिंग है या फिर ये किसका है, कौन सा ज़मीन है? तो ये बिल्डिंग कब से बनना शुरू हुआ था?
ये बिल्डिंग हमको लगता है कि 2017-18 में इसका नींव पड़ा था।
2017-18 में। और बनकर तैयार कब हुआ?
बनकर तैयार समझिए कि 2020 के बाद ये बन के तैयार है, 2020 लास्ट समझिए।
और आखिरी में इसके उद्घाटन का कोई टाइम बताया गया?
अभी कोई टाइमिंग नहीं है, क्योंकि अनुमंडलीय अस्पताल साल भरों से बन के तैयार था। उसके बाद जब दीवार टूटने लगा और हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया जी और बिहार राज्य के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे जी आए थे, उसमें पत्रकारों के द्वारा जब जवाब सवाल किया गया तो उनके साथ अभद्र भाषा का बीजेपी के कार्यकर्ताओं के तहत अभद्र भाषा का प्रयोग किया गया था। तो जब अनुमंडलीय अस्पताल का उद्घाटन एक सालों बाद होता है तो समझिए कि ये तो प्रशिक्षण केंद्र है। देखिए, बिल्डिंग के बारे में मैं आपको बता दूं कि अभी बिल्डिंग तो पुराना हो गया, बच्चे आते जाते हैं, खेलते हैं यहाँ पे, तो आप कैमरा के माध्यम से ये भी देख रहे होंगे कि कोई बच्चा शीशा तोड़ दिया है। आगे आपको ये भी देखने को आएगा कि इसका ताला भी तोड़ दिया जाएगा और ताला तोड़ने के बाद होगा क्या, आने वाले दिनों में इस बिल्डिंग का ताला भी लोग तोड़ देंगे, क्योंकि ये एरिया जो है समझिए कि संवेदनशील एरिया है बॉर्डर को लेके, क्योंकि बॉर्डर सटे में है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, इसका कुछ कहा नहीं, आंकड़ा नहीं लगाया जा सकता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस बिल्डिंग का अभी तक उद्घाटन नहीं हुआ। आप देख सकते हैं कि फर्श दब गया है, कितनी अच्छी काम हुई है, ये आपको दिखाई पड़ रही होगी कि अभी काम इसका उद्घाटन हुआ नहीं, तब तक फर्श धंस गया। आगे ये भी हो सकता है कि जो बच्चियां प्रशिक्षण लेने आए, कहीं बिल्डिंग कमज़ोर होने के चलते बिल्डिंग गिर जाए, तो उन परिवार वालों के साथ क्या बीतेगा जिनके साथ अनहोनी होगी। और मैं यहाँ के स्वास्थ्य मंत्री श्री मंगल पांडे से ये आग्रह करूँगा कि एक एसआईटी टीम, एक अच्छी टीम गठित करके और इन जो भी बिल्डिंगें बनती है उसकी जांच हो और जांच हो और जल्द से जल्द इसकी प्रशिक्षण चालू की जाए, ताकि यहाँ आस पड़ोस के जो भी बच्चियाँ हैं वो प्रशिक्षण ले सके, उनको नौकरी मिल सके।
तो अभी आप जो देख रहे थे, हम एएनएम पूर्वी चंपारण के अंतर्गत आने वाले Raxaul से बात कर रहे हैं और हमारे संवाददाता जी वरुण जी ने सारे रिपोर्ट बहुत ही अच्छे ढंग से और पूरे डिटेल्स में समझाए हैं। तो अब देखते हैं कि कब तक इसका उद्घाटन हो पाता है। तो कैमरामैन भैया जी के साथ वरुण जी का धन्यवाद देते हुए मैं संजीव सुमन अब आप लोगों से आज्ञा कर लेता हूँ। साथ ही साथ आप लोग को यह भी बता दें, जब भी इसका उद्घाटन होगा हमारी टीम यहाँ पे ज़रूर मौजूद रहेगी और हर एक पल की रिपोर्ट आपको देते रहेंगे। अगर आपको हमारा यह वीडियो और कंटेंट पसंद आया हो तो like, comment, share. Thank you.